मन की बात का सौवां एपिसोड akashvani और दूरदर्शन से प्रसारित हो रहा है। मोदी सरकार बनने के बाद 3 अक्टूबर 2014 से अब तक लगभग हर महीने प्रधानमंत्री मोदी सरकारी माध्यम akashvani और दूरदर्शन से अपने मन की बात करते रहे हैं। लेकिन इन्हीं 8 वर्षों में akashvani के कई लोकल रेडियो स्टेशनों ने अपने स्थानीय कार्यक्रम बनाना बंद कर दिए हैं। दिल्ली, मुंबई या राज्यों की राजधानी वाले केंद्रों के कार्यक्रमों को या तो वो रिले कर रहे हैं या बंद हो गए। कुछ केंद्रों को तो पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। दूरदर्शन के सैकड़ों एलपीटी केंद्रों को बंद करके उन बड़ी-बड़ी मशीनों, उपकरणों को पूरी मिली भगत के साथ कबाड़ के भाव बेच दिया गया है। और बेचने और बंद करने का आरोप जब लगा तो सूचना प्रसारण मंत्री ने आनन फानन में यह कह दिया कि कोई केंद्र बंद नहीं होगा। वहीं दूसरी तरफ लोकल केंद्रों के स्थानीय प्रोग्राम प्रोडक्शन बंद करने का निर्देश भी दे दिया। इधर दूरदर्शन के लोकल केंद्रों को भी अब बंद करना शुरू कर दिया गया है। हरियाणा में हिसार केंद्र को चंडीगढ़ यानी कि पंजाब शिफ्ट करने के नाम पर बंद कर दिया गया है। इसके विरोध में वहां के 70 दिनों से स्थानीय जो दर्शक है, कलाकार 70 दिनों से आंदोलन कर रहे हैं। अंदेशा है कि अन्य सरकारी सार्वजनिक संस्थानों की तरह इस प्रसार माध्यम को भी कारपोरेट के हवाले कर दिया जाएगा। इस निजीकरण की अंधी दौड़ में akashvani दूरदर्शन जैसी सरकारी सूचना तंत्र को शामिल करना देश के लिए भी बहुत बड़ा खतरा मोल लेने की तरह है। देश के लिए ये आत्मघाती कदम भी साबित हो सकता है। दुनिया के तमाम देशों ने अपना अपना सरकारी सूचना तंत्र बना रखा है, जिसमें अगर वो कभी विदेशी हमला हो, युद्ध हो या सांप्रदायिक या आर्थिक आदि इस प्रकार के कोई संकट जैसी या फिर आपात स्थिति के दौरान आम नागरिकों के लिए आधिकारिक और प्रमाणिक जानकारी प्रसारित की जाती है। ये सरकार का एक ऐसा प्रसार माध्यम है जिसका संचालन, नियंत्रण सीधे सरकार के हाथों में ही होना जरूरी है। इसे लाभ लोभ के से दूर रखा जाना बहुत जरूरी है, वरना इस प्रमाणिक तंत्र का व्यक्तिगत, समूह या विशेष बाहरी आतंकी संगठनों द्वारा इस्तेमाल होने से इसको कोई नहीं बचा पाएगा। सरकारी सूचना प्रसार संस्थान को शुद्ध रूप से सरकारी होना ही चाहिए। इसकी स्वायत्तता भी सरकार के लिए घातक हो सकती है, क्योंकि स्वायत्त संस्थानों को अपनी वित्त व्यवस्था खुद करनी पड़ती है, जिसके लिए वो किसी भी हद तक जाकर समझौते कर सकता है। फिर इस पर बाजारवाद भी हावी हो जाएगा।
हम इसके खतरे को अनदेखा कर रहे हैं, लेकिन सूचना प्रसारण तंत्र पर बाजारवाद के प्रभाव और उसके परिणामों पर अमेरिका में 1924 में ही विचार विमर्श हो रहा था। यूनाइटेड स्टेट के 31वें प्रेसिडेंट हर्बर्ट हूवर ने कहा था कि ब्रॉडकास्टिंग को खत्म करने का सबसे आसान और फास्ट तरीका ये है कि इसका इस्तेमाल डायरेक्ट एडवर्टाइजिंग के लिए करना शुरू कर दिया जाए। इस सम, उस समय कारपोरेट घरानों के खिलाफ ये बहुत मजबूत तर्क माना गया। उन्होंने कहा कि ऐसा करने से कमाई के चक्कर में रेडियो जो है वो बड़े पैमाने पर दर्शकों के लिए मनोरंजन वाले कार्यक्रम पेश करेगा, जिससे रेडियो के श्रोताओं को मिलने वाले शैक्षिक और सामाजिक जानकारियों के लाभ कम हो जाएंगे। और यहाँ हम इस दौर में अपना विश्वसनीय सूचनाओं का सबसे बड़ा संस्थान बाजारवाद के हवाले कर देना चाहते हैं, जबकि हमारे पास इसके बुरे परिणामों के सैकड़ों उदाहरण हैं। ये बिल्कुल वैसा ही होगा जैसे कोई देश अपनी सेना से ये कह दे कि वो अपनी रसद खुद जुटा ले। इसके लिए चाहे तो वो हथियार, बंकर गिरवी रख ले, चाहे तो महत्वपूर्ण गुप्त सूचनाएं बेच ले। आप तो जानते हैं ना, आजकल निजी चैनलों पर पेड न्यूज प्रसारित होती है। जो भी व्यक्ति या संस्था इसके लिए दाम चुकाती है, उसी के तारीफ में या हित में खबर बना दी जाती है। जबकि akashvaniDurdarshan से प्रसारित खबरों को ऑथेंटिक यानी कि प्रमाणिक माना जाता है। लेकिन निजी चैनलों की तरह बिकी हुई खबरें, सूचनाएं अगर इस सरकारी माध्यम से भी आने लगेगी तो फिर आम नागरिक उसे भी प्रमाणिक ही मानेंगे ना। फिर फेक न्यूज और फैक्ट न्यूज में अंतर क्या रह जाएगा? आपने तो कह दिया कि akashvaniDurdarshan भी हम नहीं चला सकते, अपना वित्त प्रबंधन आप खुद कर लो। अब ऐसे में क्या कोई आतंकी संगठन इसका इस्तेमाल नहीं कर लेगा? क्योंकि संस्थान को तो अपना वित्त प्रबंधन करने की चिंता है। भाई, जब कोई आर्थिक सहारा देगा तो इशारा भी तो उसी का मानना पड़ेगा ना। सेठ कारपोरेट के निजी मीडिया को हम देख ही रहे हैं, वो अपना हर एक पल बेचने की फिराक में किस तरह से तिल का ताड़ बनाकर पेश कर रहे हैं। तो क्या सरकार भी अपने विश्वसनीय सूचना संस्थान की बोली लगाकर किसी के हवाले कर देने की फिराक में है ताकि वो उसका मनमाना इस्तेमाल कर सके? क्योंकि कोई भी व्यापारी घाटे का सौदा तो नहीं करेगा, अगर खरीदेगा तो हर पल से वो कमाई की भी सोचेगा। इसके लिए वो कोई भी हथकंडे अपनाएगा। सरकारी प्रसार माध्यमों को बंद करना या उनके प्रसारण का दायरा सीमित करना भी एक तरह से देश के नागरिकों को निजी क्षेत्र से बिकी हुई खबरों के हवाले कर देना ही है। क्योंकि जैसे जैसे सरकारी प्रसारण कम होगा, वैसे वैसे शुद्ध बाजारवादी अनियंत्रित जो मीडिया है वो जनता पे छा जाएगा। निजी मीडिया की रेगुलेटरी के लिए आप चाहे जितने भी एक्ट या नियम बना ले, उसे नियंत्रित नहीं किया जा सकता। वो अपने फायदे के लिए कहीं ना कहीं से रास्ता बना ही लेंगे।
पेड न्यूज़ और फेक न्यूज़ के लिए कानून होने के बाद भी निजी चैनलों में इसकी तो भरमार है। वो फेक न्यूज़ फैलाते हैं, इसलिए कुछ चैनल तो सिर्फ इस फैक्ट चेक करने के चलते चल निकले हैं। कई आरोपी चैनलों पर इसके मुकदमे चल रहे हैं, फिर भी सूत्रों के हवाले के नाम पर यह गोरख धंधा खूब फल फूल रहा है। नागरिक अब जागरूक हो गए हैं, अब दर्शक भी, श्रोता जो हैं वो फैक्ट चेक करना सीख रहे हैं। 26 जनवरी 2023 को हैशटैग दूरदर्शन नाम का एक जो हैशटैग था वो ट्रेंड करने लगा और इसका ट्रेंड करना इस बात का सबूत है कि जब विश्वसनीय सूचनाओं की बात आती है तो दर्शक भी सरकारी मीडिया का ही रुख करते हैं। बाकी निजी खबरिया चैनल अब मनोरंजन का ही पर्याय बनकर रह गए हैं। आपने तो देखा ही है। आकाशवाणी रेडियो की विश्वसनीयता आज भी उतनी ही है जितनी शुरुआत में थी। सरकार कोई व्यापारी नहीं है कि नागरिकों से हर बात का सौदा करने लगे। भाई, सरकार नागरिक कल्याण के लिए होती है और नागरिक इसी के लिए बहुत सारे टैक्स और नियमित टैक्स भी भरता है। पीने का साफ पानी हो, स्वच्छ पर्यावरण और सुरक्षा के साथ साथ स्वस्थ, स्वच्छ और विश्वसनीय सूचनाएं पाना भी तो नागरिकों का हक है। शिक्षा, स्वास्थ्य की तरह सही सूचनाएं भी एक तरह से मूलभूत सुविधाएं हैं और सरकार इससे पल्ला नहीं झाड़ सकती। हर तरीके से टैक्स की भरमार के बाद भी अगर सरकार अपने मूलभूत तंत्रों, विभागों का भी वित्त प्रबंधन अगर नहीं कर पाएगी तो ऐसे में सरकार ही महत्वहीन हो जाएगी ना। कल को सेना, आयुध भंडारों, अनुसंधानशालाओं आदि को भी सरकार ठेके पे चढ़ा देगी। ऐसे में एक और ईस्ट इंडिया कंपनी को देश पर कब्जा करने से कौन रोक पाएगा भाई? मन की बात के सौवें एपिसोड के लिए रेडियो पर चल रहे विज्ञापन में ये बात कही जा रही है कि इसमें आम जनता भी अपने मन की बात को शामिल कर सकती है। अब एक तरफ akashvaniDurdarshan केंद्रों में बरसों से एडहॉक पर काम कर रहे कर्मी अपने नियमितीकरण के लिए आंदोलन कर रहे हैं, वहीं बंद होते केंद्रों को बचाने के लिए श्रोता और लोक कलाकार महीनों से धरनों पर बैठे हैं। अब सवाल यह है कि जब Modiji akashvani के जन की बात ही नहीं सुन रहे हैं तो फिर जन के मन की बात का क्या होगा? Thank you.